Shiba Inu की क्या न्यूज है, अपडेट है। अब ये Bitcoin को क्या हो गया था कल यार, ये बेबी डॉज का क्या सीन चल रहा है, मीम कॉइन ने धूम मचाई हुई है। हेलो दोस्तों, welcome to Cyber Tech और मैं हूं आपका दोस्त Aijaz shah. अभी जो आपने क्लिप्स देखे, इन सारी चीजों पर इस वीडियो के अंदर मैं डिस्कस करने वाला हूं। वीडियो आपके लिए इंफॉर्मेटिव और मेरा ख्याल है कि इंपॉर्टेंट भी सेम टाइम पर होने वाला है। वीडियो को देखना कंटिन्यू कीजिएगा, लाइक जरूर कर दीजिएगा। बहुत सारे दोस्त वीडियोस देख रहे हैं ऐसे ऐसे करके, लेकिन <laughs> लाइक नहीं कर रहे और चैनल को भी सब्सक्राइब नहीं कर रहे। मैं आपसे यही उम्मीद करता हूं कम से कम कि आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा और वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। अपने टॉपिक पर चलते हैं। सबसे पहले जो चीज मैं आपके साथ इस वीडियो के अंदर शेयर करने वाला हूं दोस्तों, वो है कल वाला सीन। सीन के अंदर दो चीजें हुई थी, एक तो पंप आ गया था BTC के अंदर और फिर ओवरऑल क्रिप्टो मार्केट के अंदर। उसके बाद हमने देखा कि राउंड अबाउट कोई एक घंटे के अंदर प्राइसेस जो है वो बहुत ज्यादा गिर गए। तो वो एक ऐसी सिचुएशन थी जिसने हम सबको परेशान कर दिया। मैं तो सच्ची आपको बताता हूं, उस वक्त मेरा वो वीडियो एडिट हो रहा था जिसके अंदर मैंने कहा था कि भैया BTC यहां पर किस तरह से अप चला गया है और क्या कुछ उसके अंदर हो सकता है। बहुत सारे दोस्तों ने उसमें कमेंट भी किए थे कि भैया आप देख तो लो मार्केट का हाल और आप वीडियो अपलोड कर रहे हो। हालांकि मैंने उस वीडियो के अंदर पूरा बताया था कि अगर यहां से डाउन आता है तो भी रेंज क्या होगा, और मैं चार्ट पर आपको लेकर चल रहा हूं, वही चीज आपको बता रहा हूं कि आप देखें कि उसी रेंज के अंदर BTC ने ट्रेड किया है। मैंने कहा था कि लॉन्ग टर्म में ये चीज BTC को बड़ा फायदा देने वाली है, क्योंकि उस रेंज के अंदर साइडवेज चलने के चांसेस हैं। अगर मतलब पूरा मार्केट बुलिश नहीं भी होता तो तो आपने देखा कि प्राइस डाउन आया और उसके बाद यहां पर साइडवेज के चलने के चांसेस पैदा हो चुके हैं। अब साइडवेज किस तरह से हेल्प करते हैं ये तो मतलब एक मे बी कॉमन सेंस की बात है, आपको भी पता हो क्योंकि आप मुझसे भी ज्यादा बहुत सारे दोस्त ऐसे हैं जो कि जानते हैं। जहां पर प्राइस ज्यादा देर टिक जाए दोस्तों वो एक तरह से स्ट्रॉन्ग प्राइस हो जाता है, सपोर्ट के हिसाब से भी और रेजिस्टेंस के हिसाब से भी। वेल, इन चीजों को छोड़ते हैं, अपने टॉपिक पर चलते हैं और मैं आपको चार्ट पर लेकर जा रहा हूं। आप यहां पर चार्ट को देख लें जरा। मैंने जो सपोर्ट एंड रेजिस्टेंसेस अगेन आपको कह रहा हूं बनाई हुई थी वो वहीं पर हैं। आप मेरा कल का वीडियो भी देख लें, ये भी देख लें जरा, और मतलब यहां से आपको पता चल जाएगा। ये देखिए यहां पर इसी रेंज के अंदर प्राइस ट्रेड कर रहा है। ये जो कैंडल बना था आप देखें कि ये इस रेजिस्टेंस के नीचे क्लोज हुआ, कोई इशू नहीं है, लेकिन उसके बाद वाला कैंडल इससे ऊपर जा रहा है। अब यहां से इस रेजिस्टेंस पर जाना थोड़ा मुश्किल लग रहा है इस हिसाब से कि ये फॉर एग्जांपल आप सोच लें कि 30 से 31,000 डॉलर का है, ठीक। अब चलते हैं दोस्तों Shiba Inu पर। आप यहां पर देख सकते हैं कि Shiba Inu की एक न्यूज आपकी स्क्रीन पर है। इसके बाद बेबी डॉज पर चलेंगे, पहले यहां पर कवर करते हैं Shiba Inu को। एक और इंटीग्रेशन Shiba Inu की हुई है ये एक प्रोजेक्ट है ब्लॉक बैंक के नाम से। यहाँ पर आप स्टिकिंग पर अपने टोकन्स वगैरह लगाकर एपीवाई बना सकते हैं, परसेंटेज बना सकते हैं। ये चीज़ें उनके काम के लिए होती हैं दोस्तों जो कि लॉन्ग टर्म होल्डल करना चाहते हैं। पहली बात यह है कि आपको प्रोजेक्ट जहाँ पर आप डिपॉजिट करेंगे उस पर एतमाद होना ज़रूरी है। आपको इस पर है या नहीं है ये एक अलग सीन है, वो अपनी रिसर्च कीजिएगा। मैं जस्ट ये एक न्यूज़ आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। बैंक ब्लॉक के नाम से ये एक प्रोजेक्ट है जिसने अगेन यहाँ पर Shiba Inu के लिए इंटीग्रेशन बनाई है और उसको एक्सेप्ट कर रहा है। 5% एपीवाई ऑफर कर रहा है इस वक्त। इसके अलावा एक और चीज भी ये ऑफर कर रहे हैं और वो ये है कि मतलब बी बैंक का इनका अपना एक टोकन है, उसके अंदर ये 10% एपीवाई आपको वहां पर देंगे। मतलब ये अलग से होगा, 5% जो Shiba Inu है वो अलग से मिलेंगे। तो मतलब ये एक अपॉर्चुनिटी है शिबा आर्मी के लिए जो कि लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड कर रहे हैं और शिबा स्वैप पर या इस, ऐसे किसी प्रोजेक्ट पर जाकर वो चेकिंग पर नहीं लगा पा रहे तो वो यहां पर लगा सकते हैं। Shiba Inu की ही दोस्तों एक और न्यूज आपके साथ शेयर करता हूं, लेकिन ये गुड न्यूज नहीं है, बैड न्यूज है, लेकिन ये गुजर चुकी, कल की है, आज की नहीं है। मार्केट जब एक घंटे के अंदर डंप हुआ था, मतलब एक बड़ा डिप आया था Bitcoin के अंदर, बाकी करेंसीज के अंदर, तो उस वक्त तकरीबन 1.4 ट्रिलियन Shiba Inu जो है वो सेल किए गए थे। अब ऐसी सिचुएशन में तो ऐसा होता ही है कि जब बाकायदा तौर पर पैनिक की सूरत हाल हो जाए तो लोग जो है वो सेल करते हैं, डरते हैं कि भैया हमारा जो लॉस है वो बढ़ ना जाए, मतलब कम लॉस में भी वो सेल करने के लिए तैयार हो जाते हैं। और बहुत सारे तो ऐसे होते हैं जिनको प्रॉफिट हो रहा होता है, जस्ट वो कम प्रॉफिट में सेल ऑफ करना शुरू कर देते हैं। मतलब एक तरह से ये पार्ट ऑफ द गेम है, चलता रहता है। अब ये वही सिचुएशन थी दोस्तों जिसके अंदर मतलब Bitcoin ने भी डिप लिया था और तकरीबन तीन चार हजार डॉलर के करीब जो है वो उसका प्राइस डाउन आ गया था। ये क्यों आया था, ये बड़ी परेशानी की बात थी। मैंने अपनी वीडियो के अर्लियर टाइम में आपसे कहा था, मैं आपको बताऊंगा कि उसके रीजंस क्या थे, ये सारा कुछ क्यों हुआ था। ऑल्दो कि मैंने आपको ये भी बताया कि उसी रेंज के अंदर वंस अगेन BTC जो है वो ट्रेड कर रहा है। Not only BTC, Shiba भी वहीं आ गया और आपने देखा कि इथेरियम और बीएनबी वगैरह भी वहीं पर आ गए। What is the reason behind that scene? उसके लिए जरूरी है कि पहले हम ये समझें कि ये मतलब जो पंप आया था अचानक से कल के दिन में, मतलब जब मैंने अपनी वीडियो में जैसे मैंने कहा मैं सोया हुआ था और मार्केट पंप कर गया और बाद में ये हुआ कि मैं वीडियो बना रहा था और मार्केट डिप कर गया, ठीक है। तो उसका रीजन जो है वो हम वहां से ढूंढ सकते हैं कि ये पंप क्यों आया था। पंप के पीछे कोई भी सॉलिड रीजन नहीं था, जस्ट एक बैंक ने अनाउंस किया था कि 100 बिलियन डॉलर्स जो है हमारे डिपॉजिट्स वो इस वक्त हमारे पास नहीं है, मतलब अपने इन्वेस्टर्स के, तो उसकी वजह से BTC में एक पंप आया था। अब इसका जो रीजन है उसको कनेक्शन किस तरह से हम कर सकते हैं, वो ये कि इससे पहले बैंक्स के कोलैप्स का जो रीजन है उसको क्रिप्टो करेंसी बताया जा रहा था कि क्रिप्टो करेंसीज की वजह से बैंक्स अमेरिका में कोलैप्स कर रहे हैं, यहां पर ऐसा कोई सीन नहीं था, इस वजह से इसके अंदर एक पंप आया था। हमेशा जो है वो पंप जब भी आता है तो यहां पर एक प्रॉफिट टेकिंग होती है। मैं आपको एक चीज समझा दूं जरा, जहन में रखिएगा, डेरिवेटिव्स भी चल रहे होते हैं, मार्जिन ट्रेडिंग भी चल रही होती है, सेम टाइम पर फ्यूचर ट्रेडिंग भी चल रही होती है। तो लोग यहां पर मतलब ऑलरेडी मार्केट के अंदर बुलिशली या यह है कि लॉन्ग में खड़े हुए होते हैं, लेकिन ऐसी सिचुएशन के अंदर जब उनको लॉस हो रहा होता है और अचानक से एक पंप आ जाए तो वहां पर वो मतलब रीजंस ढूंढने की कोशिश करते हैं कि भैया ये क्यों मतलब पंप आ गया है, और वहां से वो समझते हैं कि ये कोई लॉन्ग टर्म चलने वाला नहीं है, इसलिए वो वहां पर अपनी सेल ऑफ या अपने जो भी ऑर्डर्स हैं वो उनको क्लोज करना शुरू कर देते हैं और वहां से मार्केट वंस अगेन डाउन आना शुरू होता है। लेकिन मतलब नीचे आने के बाद एक सपोर्ट लाइन होती है, जैसे मैंने मतलब कल अपनी जो बाइनेंस फीड है उसके अंदर भी लिखा था, उसी वक्त मैंने लिख दिया था और उसके बाद मैंने ट्विटर पर भी लिखा था और यहां पर मैंने अपनी वीडियो के अंदर भी आपको बताया था। तो ये एक सीन था जिसका असर ओवरऑल हमने शिबा पर भी देखा, Bitcoin पर भी देखा और बाकी क्रिप्टो करेंसीज पर भी देखा। अब बात करते हैं बेबी डॉज कॉइन की। तो दोस्तों आपकी स्क्रीन पर है, आप देख सकते हैं, we are happy to announce our strategic partnership with Chain GPT, an advanced AI model designed specifically for crypto, blockchain and web three. State ये जो चेन जीपीटी है इस पर मैंने एक वीडियो बनाया था, ठीक है, आपको उसमें बताया था कि इसके अंदर आप किस तरह से काम कर सकते हैं, इनका जो जीपीटी है वो किस तरह से काम करता है। ये एक अच्छा प्रोजेक्ट बनकर मतलब हमारे सामने ज़रूर आया है। उस वक्त अगर आप इसके अंदर इन्वेस्टमेंट करते तो आप इस वक्त प्रॉफिट के अंदर होते। इनके साथ बेबी डॉज की पार्टनरशिप हुई है, मतलब इसके अंदर होगा क्या, आप यहां पर देख सकते हैं, they have added liquidity on baby Doge coin swap, मतलब बेबी डॉज का जो स्वैप है उसके अंदर इन्होंने अपनी लिक्विडिटी प्रोवाइड की है, वहां पर अपने टोकन जो रखे हैं और BUSD और CGPT के पेयर के साथ आप उसका वहां पर जो है वो ट्रेड कर सकते हैं। आगे चलकर ये पार्टनरशिप और भी मैच्योर हो सकती है। ओवरऑल ये सारी चीजें मिलाकर जो है वो बेबी डॉज कॉइन को मतलब चेन जीपीटी को तो फायदा देंगी ही, लेकिन बेबी डॉज को मेरा ख्याल है कि उससे ज्यादा फायदा देने वाली है। तो जितने भी बेबी डॉज के होल्डर हैं जरूर ऐसी न्यूज उनको अच्छी लगती होगी, क्योंकि डेवलपमेंट्स और पार्टनरशिप्स, इंटीग्रेशन इस तरह से चलती रहें तो प्रोजेक्ट्स जो है वो मतलब ज्यादा अच्छी प्रोग्रेस करता है। अब बात कर लेते हैं दोस्तों मीम कॉइन पर। आपने शुरू में देखा होगा कि भैया क्या मीम कॉइन का सीजन शुरू हो चुका है और अब जो है वो सारे पैसे मीम कॉइन्स की तरफ ही आने हैं, बाकी सारे कॉइन खत्म हो गए, होना क्या है आखिर मार्केट के अंदर। तो यहां पर एक और मेंढक जो है वो मैं आपके सामने लेकर आया हूं। ये भी एक न्यू मीम कॉइन है, आप मतलब यहां पर देख सकते हैं कि इसकी जो लॉन्चिंग है कॉइन मार्केट कैप पर 21 अप्रैल 2023 को हुई है और उसके बाद से इसने जिस तरह से प्रोग्रेस किया है, आपकी आंखों के सामने है। अब रीजन क्या है इसका आप यहां पर देख सकते हैं, हंड्रेड परसेंट इसकी जो सप्लाई है वो मार्केट के अंदर है और मार्केट के अब इसका कोई तकरीबन 82 लाख एंड समथिंग है, ठीक। तो आज के दिन के अंदर इसकी जो प्राइस है दोस्तों वो तकरीबन कोई हंड्रेड परसेंट तक इंक्रीज कर गई। आप यहां पर इसका चार्ट देख सकते हैं, ये वन डे का चार्ट है। ये सारा सीन जो इसका शुरू हुआ है मेंढकों वाला, मतलब डॉग्स के बाद अब मेंढक का यहां पर सीजन शायद शुरू होने वाला है और इसके अंदर ये पीप कॉइन के बाद ये सारा सीन शुरू हुआ है। मैं आपको ये ज़रूर सजेस्ट करूंगा कि आप मीम कॉइन्स के अंदर पैसे लगाएं, ठीक है, लेकिन यहां पर ज़रूरी ये होता है कि आप पहले उन पर रिसर्च करें, ठीक है, कि कौन से मीम कॉइन के अंदर पैसे लगाने चाहिए। मीम कॉइन से लोग यहां पर मिलीनियर्स बने हैं, सेम टाइम पर मीम कॉइन से ही लोग जीरो भी हो गए हैं। हमने प्रीवियस मीम कॉइन सीजन के अंदर दोस्तों देखा था कि मेरा ख्याल है कि थाउजेंड्स ऑफ द कॉइन्स जो है वो मार्केट के अंदर आए थे, लेकिन उनमें से दो चार ही टिक पाए, उन्होंने ही अपना जो है वो फ्यूचर यहां पर बनाया, लेकिन बाकी सारे जो है वो डेड ही हो गए। इसलिए यहां पर जरूरी ये होता है कि आप, पहली बात तो ये कि जब कॉइन मीम है तो आपको वहां पर इन्वेस्टमेंट थोड़ी सी करनी चाहिए, ठीक है, मतलब थोड़े पैसों से आपको एक अच्छा प्रॉफिट मिलने के चांस होते हैं, लेकिन सेम टाइम पर अगर आपके पैसे चले भी जाएं तो कम होने चाहिए, ऐसा ना हो कि आप बहुत बड़ी इन्वेस्टमेंट इनके अंदर कर दें। सेम पैटर्न पर दोस्तों ये चल रहे हैं, ये स्क्रीन आपके सामने है, वेबसाइट आप इनका देख सकते हैं। इवन वेबसाइट का जो लेआउट है वो भी कोई हाई स्टैंडर्ड आपको यहां पर नजर नहीं आ रहा होगा। इलॉन मस्क का एक ट्वीट जो है उसकी इन्होंने मतलब उसका स्क्रीनशॉट इन्होंने यहाँ पर रखा हुआ है और इस तरह की चीज़ें हैं। अब बहुत सारे मीम कॉइन्स ऐसे हैं जो बाद में चलकर अपनी डेवलपमेंट को मतलब कंटिन्यू करते हैं, चीज़ें बनाते हैं, लेकिन बहुत सारे ऐसे भी हैं जो डेवलपमेंट के बावजूद भी वो एक्सपोजर हासिल नहीं कर पाते। जैसे हमने देखा है फेक कॉइन के अंदर उन्होंने डेवलपमेंट पर अच्छा एक मतलब अपना फोकस किया, काम भी किया, लेकिन वो एक्सपोजर उनको नहीं मिल पाया। वर्जन टू आया तो और भी डिप में वो चला गया है। ये न्यूज़ थी दोस्तों आपके साथ शेयर करना। आई होप कि आपको वीडियो जरूर पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा दीजिएगा ताकि मैं और आप आपस में जुड़े रहें। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।